पूर्वी बिहार के सबसे बड़े अस्पताल में दावों की खुली पोल मायागज अस्पताल से बिना इलाज किये मरीजों को किया गया रैफर मौंसून की पहली बारिस में बाका चांदन नदी का डाइवर्शन हुआ ध्वस्त आवागमन ठब जदियू वेवसाइक पर कोष्ट ने चलाया जागरुपता भियान परदेश उपाध्यक्ष ने बाटे हज्जारों माश्क और शीमा पर भारत चीन के बीच हिंसक जड़प में एक अधिकारी समेत सेना के तीन जवान हुए शहीद अब समाचार विस्तार से भागलपूर सदर अस्पताल परिसर में मंगलवार को मध निशेद उतपाद विभाग के अधिक्षा कुमा संकर परसाथ समे 36 कर्मियों की कोरोना वैरस जाच के लिए सेंपल ली गई बता दें की भागलपूर उतपाद विभाग के एक सिपाही की कोरोना रिपोर्ट पोजिटिव आई थी जिसको लेकर विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने कोरोना वैरस टेश्ट करवाने का निरने लिया सदर अस्पताल कोरोना जाच लेब में मेडिकल गाइडलाइन्स के अनुसार अस्पताल के चिकित्सा पदादिकारी डॉक्टर एके मंडल एवम अस्पताल परवंदक जावेद मंजूर की देखरेक में सेंपल ली गई इस दोरान सभी लोगों को कोरोना के प्रती शाबधानी बरतने और रिपोर्ट आने तक सेल्फ कॉरंटाइन में रहने की बात कही गई वही घंटागर चौक एवम सदर अस्पताल परिसर के आसपास दुकान लगाने वाले दुकानदारों की भी सेंपल कोरोना वैरस जाच के लिए ली गई है बागलपुर के माया गंज JLNMCH अस्पताल में बहतर स्वास्त वेवस्ता के दावे तो खूब किये जाते हैं लेकिन इसकी जमीनी हकीकत कुछ और ही है हलांकि केंदर रिवम राज से अस्पताल का निरक्षन करने जब भी जांश्टी माती है तो कुछ ही च्छनों में अस्पताल परवंदन द्वारा सुरक्षा से लेकर स्वास्त वेवस्ता तक दुरुस्त कर दी जाती है वर्तमान समय में समानी बीमारियों का इलाज करने से भी डॉक्टर पल्ला जाड रहे हैं दरसल खगडिया दुधेला गाउनिवासी टुन्टुन मंडल की रील की हड़ी में दर्द की सिकायत होने पर परिजनों ने इलाज के लिए उन्हें मायागंज अस्पताल में भरती कराया और लॉकडाउन के कारण उसकी आर्थिक इस्तिती बदतर हो गई है जिस कारण पटना जाकर इलाज कराना मुस्किल हो गया वहीं परिजनों ने कहा कि मायागंज अस्पताल में एम्बूलेंस मौजूद होने के बाबजूद एम्बूलेंस नहीं दिया गया और प्राइवेट एम्बूलेंस के लिए पैसे नहीं थे मरीज की आर्थिक इस्तिती खराब होने के कारण घर भी आटो से जाना पड़ा अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि पुर्वी बिहार के सबसे बड़े अस्पताल में जब मरीजों का इलाज करने और एम्बूलेंस मुहया कराने के नाम पर अस्पताल परवन धन पीछे हट जाता है तो सरकार किस बहतर स्वास्त वेवस्था की बात करती है मांसून की पहली बारिश में ही बाका चांदन गंग्टी नदी पर बना डाइवर्सन तेज बहाओ के कारण तूट गया डाइवर्सन तूटने के कारण संभू गंज असर गंज मुख्यमार्ग पर आवागमन ठप हो गया जिस कारण कई छोटे बड़े वहन फस गए और बाराहट बौसी रजोन एवं धोरया का समपर्ख जिला मुख्याले से तूट गया इसके पूर्व 21 मई को पानी के तेज बहाओ के कारण अस्थाई डाइवर्सन तूट गया था वहीं सौमवार को पूल के डैवर्सन के तूटने से लोगों को आने जाने के लिए काफी मसकत करनी पड़ रही है और लोग जान जोखिम में डाल कर नडी पार करने को विवस हैं जबकि लोगों ने डैवर्सन तूटने के लिए सरकारी निती और अधिकारियों को जिम्मेदार बताया साथ ही कहा कि कभी भी किसी के साथ बड़ा हाथसा हो सकता है लेकिन जनता से किसी को कोई मतलब नहीं वेश्विक महमारी कोरना वाइरस से बचाओ के लिए भागलपूर में कई संगठन लोगों के बीच जागरुकता फैला रही है महमारी की रोक्ताम के लिए शहर में जद्यू वेवसाइक परखोष्ट के परदेश उपाध्यक्ष दिपक कुमार भुवानिया लोगों के बीच माश्क एवं सेनेटाइजर का वितरन कर रहे है सूबे के मुखिया नितिस कुमार के निर्देश पर परदेश उपाध्यक्ष ने नववे दिन भागलपूर के बिविन वाडों और चौक चौराहों पर जाकर पचपन सौ मास्क का वितरन किया दिपक भुवानिया ने बताया कि अब तक उनकी टीम के द्वारा 45 अज़ार से ज़्यादा माश्क का वितरन किया जा चुका है और एक लाख लोगों को बाटने का लक्ष रखा गया है मंगलवार को पुरु महापौर दिपक भुवानिया ने SM कॉलेज रोड और खंजरपूर इलाके में अभियान चला कर लोगों को जागरू किया साथ ही बिना मास्क पहने लोगों को माश्क दिया दिपक कुमार भुवानिया ने कहा कि हमारी सरकार आम जनता के स्वास्तेवं रोजगार को लेकर कई योजनाओं पर काम कर रही है मौके पर जिला ध्यक्ष दिपक गुपता, अभिजीत गुपता, उमा मोदी, अजयराय समेट कई जदियुकारी करता मौजूद थे जो करोना ऐसी जो महमारी बिमारी है, इसके लिए आप देखते हों कि देश में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो भी इसके बारे में बोल रहे हैं, हमारे नेता निदिश कुमार जी हैं, वो भी बोल रहे हैं कि लोगों को अब इस से बचने का एकी उपाय है कि आप मा पुर्वी लगदाक की गलवान घाटी में भारत और चीन की सेना के बीच समवार की राथ हुई हिंसक जड़प में भारतिया सेना के एक अधिकारी एवं दो जवान सहीद हो गए इसके विरोध में मंगलवार को भागलपूर के शहीद भगत सिंग इसमारक के समीप NSUI के कारीकरताओं ने केंडल जला कर सहीदों को सरधान जली अरपित की इस दोरान छात्रनेता आरियन राज के नेत्रित में आयोजित कारीकरम में सभी कारीकरताओं ने शहीदों के प्रती समवेदना पर कट की और भारत सरकार से चीन की इस दुस्साहस के लिए कड़ी कदम उठाने की मांग की साथ ही कहा कि लंबे समय से भारत चीन सीमा पर तनाव का माहौल है और इससे निपटने के लिए हम सभी को एक जूठ हो ना होगा NSUI के कारीकरताओं ने चीन के खिलाप आक्रोस व्यक्त करते हुए कहा कि पिछले 45 वर्सों में पहली बार ऐसा हुआ है जब चीन के सेनिकों ने भारत के सेनिक की हत्या की हो और भारत को इसका मुतोर जबाब देना चाहिए आज हम लोग यहाँ पर सरधामजी दिने आए रहे हैं जो कि आज चीन के लग्दाग के पास जो गलवान गोडर है वापत चीन के सैना के द्वारा एक उपसर दो जवान सही दी और ये पहली बार 45 वर्सों में ये पहली बार हुआ है जो चीन की सैना ने एक उपसर और दो जवानों को मारा जल जीवन हरियाली के तहत हो रहे तलाब निर्मान कारियों का जैजाले ने समवार को कहल गाउं विधायक सदानंद सिंग सनहौला के अगया गाउं पहुंचे विधायक ने दो तलाब निर्मान कारिय की जाच की विधायक ने कहा कि मुख्यमंतरी नितीश कुमार की महत्वा कांची योजना जल जीवन हरियाली के अंतरगत राज जिभर में तलाब खुदाई की जा रही है जिससे भूगर्व जलस्तर में वृधी हो सके उन्होंने कहा कि तलाब खुदाई के बाद मिट्टी बेचे जाने की कई बार शिकायत मिलती है और लगू सी चाई विभाग के अधिकारी द्वारा इसकी जाच करवानी चाहिए साथ ही विधायक ने विभाग के अधिकारियों को बरसाथ से पुर्व कार्य पूरा करने का निर्देश दिया जिससे कई किसानों को भी लाब मिल सके इस मौके पर युवा कॉंगरेस नेता सुभानंद मुकेश मुकिया संजे सिंग समेत कई लोग मौजूद थे अपने सिकायद किये है अलक्ट्रोमिक मीडिया के माधियम से हम इसको जखेंगे आपने सिकायद किये भी हमको चरौंधा में भी आ गई हमें भी उसको मुक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद मन की उदासी, नस, सिर्दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, शेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रक्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतू शंपर्क करे भागलपूर इस्थित आनंद क्लिनेक जो कलसंटेंट निरो साइकाट्रिस्ट, सेक्सोलोजिस्ट, डी एडिक्सन थेरेपिस्ट के मसहूर डॉक्टर, रिशी आनंद की देख रिखमी किया जाता है। Lifeline CT Scan and Digital X-ray डॉक्टर शशिकर, MD, Radio Diagnosis द्वारा संचालित Lifeline CT Scan and Digital X-ray में अत्यादुनिक तक्नीक से सभी परकार के रेडियो डाग्नोसिस की स्वीधा पिछले आठ साल से उपलग्द है। भागलपूर का पहला Digital 1.5 टेसला होल बोडी MRI स्कैन Multislices Whole Body City Scan अत्यादुनिक अल्टरासाउंड मेशीन से 2D, 3D, 4D कलर डोपलर अल्टरासाउंड गाइडेट पाने निकालना अत्वा प्रेगनेंसी का लेवल 1 या लेवल 2 की जाच की सुवीधा Digital X-ray से सामान X-ray के साथ-साथ IVP, RGU, HSG की जाच Digital Dental X-ray से पूरे जबडे का OPG अत्यादुनिक पैथोलोजी की व्यवस्था खोन, पैशाब, आदी जाच के लिए बाहर जाने की ज़रुरत नहीं हवादार प्रतिक्छाले एवं सुद्ध पेजल के व्यवस्था सीटी स्कैन एंड डिजिटल X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों वा डॉक्टरों द्वारा मानने है Lifeline सीटी स्कैन एंड डिजिटल X-ray क्या आपको कान, नाग या गले में कोई समस्या है जैसे कान बहना, सुनने में परिशानी, कान में दर्ड, गले की खरास, गले में दर्ड, थाइराई, नाग का मांस बढ़ना या एलर्जी इत्यादी है तो समस्या के निदान है तू आपके शहर में विश्व अस्त्रिया स्पताल एडवांस ENT हॉस्पिटल जिसमें अतिया अधुलिक उपकण्डो द्वारा उप्चार, डॉक्टर ह. एच आई फारुक की देखरेग में किया जाता है डिजिटल एक्सरे एवब कम्प्लीट ओडियो लॉजिकल प्रोफाइल की विवस्था साउंड प्रूफ परिवेश में बेरा ओटो एकॉस्टिक इमिशन टेंपॉनोमेट्री जाच की जाती है और हाँ एक दिन के बच्चे की भी सुनाई का आगलन किया जा सकता है बिना तारवाली कान के अंदर लगने वाली सुक्ष में देशी विदेशी सुनाई की मशीन भी उपलब्ध है विदेशी मशीनों से सुसरजीत ओपरेशन थेटर तथा पेसेंट के रहने के लिए एसी नौन एसी जेनरल वार्ड उपलब्ध है चमपान नाला पूल के निकट चमपान अगर भागल पूल चिते समय तीशू पेपर कर स्तमाल करें और वो यूज किया वा तीशू पेपर तुरंट धकन दार कशे के दब्बे में फेक दें कहीं भी जाए तो माक्स लगा के जाए किसी को खांसी, सर्दी या सांस लेने में प्राब्लम हो तो उससे एक मीटर की दूरी बनाए रखें अपने गंदे हाथ आख नाख मूमें ना सटाए आपको ये छोटी-छोटी साफ धानी आपको बहुत कामा सकती है ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते एंगली ख़बर की ओर भागलपूर जिला भाजपा अध्यक्च रोहित पांडे के नेत्रित में मंगलवार को विधिक प्रकोष्ट जिला संयोजक विरेस मिस्रा की मौजूदगी में महाजन संपर्क अभियान चलाया गया इस दोरान भाजपा कारी करताओं ने भागलपूर वेवार नियायाले के अधिवक्ता के बीच पीम मोदी का पत्र वित्रित किया और मोदी सरकार के दूसरे कारीकाल की उपलबधियों के बारे में बताया साथी पीम मोदी एवंग्री मंत्री अमित्सा के नेत्रित्व में देश के विकाश के मार्ग पर निरंतन आगे बढ़ने की बात कही जिलाध्यक्ष रोहित पांडे ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नित्रित्यु में देश विकास की मार्ग पर तेजी से बढ़ रहा है और भारत की छवी पुरी दुनिया में एक ताकतवर देश के रूप में उभर रही है साथ ही कहा कि कुरोना वाइरस से बचाव के लिए सरकार के साथ आम जनों को भी आगया आना होगा और स्वास्त विभाग की एडवाईजरी का पालन करना होगा भागलपूर परधान डाक घर में मंगलवार को सम्मान समारो का आयोजन किया गया इस दोरान इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के सिर्फ 10 डाक पालों को भागलपूर परमंडल के डाक अधिक्छक आरपी परसाद ने पुरुस्कृत किया अधिक्छक ने बताया कि 8 और 19 मई को आई पीपी बी में इंडिया लेवल पर लोगों का खाता खोला गया था जिसमें बिहार में भागलपूर का रिजल्ट सबसे बहतर रहा इसी को ध्यान में रखते हुए बहतर कारिये करने वाले 10 साखा के डाक पालों को सम्मानित किया गया मौगे पर परधान डाक घर के पोस्ट मास्टर सुनिल कुमार सुमन समेत इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद थे इंडिया फॉस्ट पेमेंट बैंक जब से खुला है उस समय से लगातार इसमें हम लोग काम कर रहे हैं और उसका फल भी हम लोग को मिल रहा है हम लोग दो आठ तारिक, आठ माई और 19 माई, 19 माई दो दिन All India लेवल में हम लोग जो काम किये हैं वो प्रथम हुआ All India में बिहार का पोजिस्टन, उसी के लिए हम लोग इसको सेलेबरेट कर रहे हैं और जो अच्छे काम किये हैं उनको पुरस्कृत कर रहे हैं और एक लाख पचीस हजार करीब हम लोग पूरी बिहार में और 19 तारिक को तीन लाख पचीस हजार एक काउंट खोला गया था उसमें भागलपूर का भी बहुत अच्छा जोगदान रहा अनलॉक वन में शहरी और ग्रामी छेतर के लोगों को जादा से जादा सरकारी योजनाओ का लाव मिले इसको लेकर योजना घर की ओर से लगतार जागरुकता भियां चलाया जा रहा है मंगलवार को भागलपूर वाट नमबर 11 में योजनाघर के संस्थापक मानब केजरिवाल और उनकी टीम के द्वारा सरकारी योजनाओ की जानकारी दी गई साथ ही मानब ने बताया कि समाच के अंतिम पाइदान वाले लोगों को भी ऑनलाइन माध्यम से योजनाओ का लाव दिलाया जाएगा मानप कैजरिवाल ने कहा कि वैश्विक महामारी कोरोना के बीच सरकार ने कई योजनाएं चलाई है जिसका लाप दिलाने के लिए योजनागर के टीम आम जनता के बीच पहुँच रही है की और NCS Registration इस तरह के कारे के साथ इस कारे को सुरू कर रहे हैं इससे ये फायदा है कि वार्ड नंबर 11 में रहने वाले जितने लोग हैं वे सभी लोग यहाँ पे सरकारी योजना जो ऑनलाइन रेजिटर की जा सकती है 80% योजना या दिक्तर ऑनलाइन है तो सभी योजनाओ का लाव यहाँ पे ले सकते हैं अब नवगचिया गोपालपूर के सैधपूर गाउं में लगू जल्द हंसादन विभाग द्वारा जल जीवन हर्याली अभियान के तहत 34,14,000 की राशिशे तलाब का निर्मान कराया जा रहा है जिसको लेकर भागलपूर के वरिया उप्ष महारता ने शैदपूर जाकर निर्मान कारिय की जाच की वरिया उप्ष महारता ने तलाब खुदाई स्लोपिंग निर्मान समय तमाम कारियों का जायजा लिया और निर्मान कारिय को जल्द पूरा करने का निर्देश दिया वरिया उप्ष महारता ने कहा कि तलाब निर्मा अपनी आठ सुत्री मांगों को लेकर मात्सवादी कम्यूनिस्ट पार्टी ने मंगलवार को एक दिवसिया धरना दिया देश्वियापी पर्तिरोद दिवस के रूप में भागपा जिला मंत्री दसरत परसाद के नेत्रित में नगरीकाई कारियाले समेच जिले के विविन परखंडों एवं पंचायतों में धरना दिया गया इस दोरान कारीकरताओं ने सभी गरीब परिवारों को छे मात तक साले साथ जार रुपे परति माह देने जोरत मंदों को मुफ्त राशन देने मनरेगा कारी के अंतरगत मजदूरी पाच सो रुपे परति दिन्दे ने लूट एवं भराश्टा चार पर रोक लगाने माकबानेता जगदीश चंदरबशु एवं सहीद राधे सिंग के हत्यारे को गिरफतार करने समयत कई मांगों को लेकर आवाज बुलंद की इस मौके पर मनोहर मंडल, मनोज गुपता, किरंदेवी, नेजहात अंसारी समयत कई कारीकरता मौजूद थे बागलपुर स्काउट एंड गाइड के जिलाकारियाले परिसर में मंगलवार को नविर्मीत भवन का उदगाटन नगर विधाय कर जित सर्मा ने फीता काट कर किया इसके पुरु भारत स्काउट एवं गाइड के छात्र छात्राओं ने अतितियों का स्वागत बेंड और ताली बजा कर किया संस्ता के सचिप परवीन जा ने बताया कि 14,05,000 रुपे की रासी से नए भवन का निर्मान किया गया है वहीं विधायक अजित सर्मा ने कहा कि नए भवन का निर्मान करने के बाद भागलपूर में स्काउट गाइड के कार्यवम ट्रेनिंग में काफी सुविधा मिलेगी समास से भी परकास चंद्र गुपता ने नए भवन की निर्मान में सहयोगरासी देने वालों की जमकर प्रसंसा की साथ ही स्काउट एंड गाइड द्वारा चलाय जा रहे अभियान की शराहना की मौगे पर वार्ड नंबर 21 के पारसत संजे कुमार सिनहा, कॉंग्रेस जिलावपाध्यक्ष डक्टर अभै आनंद, परवीन कुमार सिंग, विद्या ज्छा, आशा कुमारी, मनीश कुमार समेत कई लोग मौजूद थे स्कॉट एंड गाइड में काफी दिनों से जो बच्चे बच्चियां आती थी ट्रेनिंग के लिए उनको रहने की कोई वैस्ता नहीं थी, तो यहां के लोगों ने बताया जो पदाधिकारी हैं कि यहां पे एक भवन की जरुवत है, निश्यत तोर पर चुकि स्कॉट एंड स्कॉट एंड गाइड के लोग शभी विप्दा के स्थिती में, चाहे वो बाड हो, चाहे वो सुखाड हो, चाहे जैसे कोरोना के महामारी में इनों ने जो योगदान बच्चे बच्चियां करती रही हैं स्कॉट एंड गाइड के अपदाधिकारी, उनके लिए यह बहुत ज़री था और मैं गौर्वानमीत मैसूस करता हूँ, मैं योजना तो बहुत देता रहता हूँ, सड़क, नाले, प्याओ, पानी की वस्ता, बोरिंग, बट यह जो काम हुआ है, यह पूरे देश में एक सबक है नवगचिया के जहानवी चौक इसमाइलपूर में बांध निर्मान की मांग को लेकर, नवगचिया जलसंसादन विभाग कारियाले के समक्छ विगत छे दिनों से जिलापारसद विपिन मंडल द्वारा दिया गया धरना, मुख्य अभियंता के अस्वासन के बाद शमाप् करने का आग्रह किया, जिसके बाद जिलापारसद को शीतल जल पिला कर धरना समाप्त करवाया गया, इसके पूरू कारिपालक अभियंता के साथ पहले चरन की वारता विफल होने के कारण, पारसद इवम ग्रामिन काफी आक्रोसित हो गए थे, और जलसंसादन विभाग के क तर्याले का दर्वा जाब बंद कर दिया था, जिसके बाद मुख्य अभियंता की पहल पर साकारात्मक महौल में धरना समाप्त कर आया गया, जिलापारसद ने कहा कि साल में तीन मह इलाके में पूरी तरह पानी रहता है, और बांध निर्मान होने से ग्रामिनों को भारी ज सिपाही की कोरोना रिपोर्ट पोजेटिव आने के बाद उतपाती भाग के तीन दर्जन कर्मियों का लिया गया शेंपल पुर्वी बिहार के सबसे बड़े अस्पताल में दावों की खुली पोल मायागज अस्पताल से बिना इलाज किये मरीजों को किया गया रैफर मौंसून की पहली बारिस में बाका चांदन नदी का डाइवर्शन हुआ ध्वस्त आवागमन ठब जदियू वेवसाइक प्रकोष्ट ने चलाया जागरुपता भियान प्रदेश उपाध्यक्ष ने बाटे हज्जारों माश्क और शीमा पर भारत चीन के बीच हिंसक जड़प में एक अधिकारी समेत सेना के तीन जवान हुए शहीद एनस यू आई ने केंडल जला कर दी सरधान जली फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही नमस्कार